नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel Army Tayari dot in में। SSC GD की परीक्षा अपने अंतिम चरण में है। कुछ ही दिनों के अंदर आप सभी का इंतजार या फिर आप सभी का जो एग्ज़ाम है वो यहाँ पर ख़त्म हो जाएगा और यहाँ पे आप सभी को इंतजार होगा अपने आंसर की का या फिर अपने रिजल्ट का। लेकिन क्या आपको पता है कि SSC GD की परीक्षा में कितने लाख बच्चों को फेल किया जाएगा और कितने लाख बच्चों को पास किया जाएगा? क्योंकि ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए ताकि आगे चल के आपको कोई दिक्कत ना आए। उससे पहले इस चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को दबा के रखें। और ओली बोर्ड की तरफ से आप सभी को SSC GD constable का फ्री मॉक टेस्ट लगाने का मौका मिल रहा है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में दे दिया है। इस फ्री मॉक टेस्ट को आप लगा सकते हैं, जो कि आपके जितने भी अभी तक क्वेश्चन पूछे गए SSC GD में उसके ऊपर ये मॉक टेस्ट बना हुआ है। विस्तृत समाधान इसके अंदर मिलेगा और आपको विश्लेषण भी साथ ही साथ इसके दिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर जो है ओली बोर्ड की तरफ से एसएससी इलाइट पैक भी आती है, जिनके, जिसमें आपको 400 से ज़्यादा यहाँ पर जो एसएससी की मॉक टेस्ट मिल जाती है, आप उसे भी ले सकते हैं। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए तो हम आते हैं यहाँ पे अपने हम मेन टॉपिक के ऊपर। तो कितने लाख बच्चे यहाँ पर फेल होंगे? वैसे इससे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो यहाँ पर कमेंट करेंगे सर आप डीमोटिवेट कर रहे हैं या फिर सर आपको इससे अभी नहीं बताना चाहिए, आपको एग्जाम के बाद या रिजल्ट के बाद बताना चाहिए। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि जितने भी बच्चे हैं उनको सारा चीज़ क्लियर रहे, क्योंकि हमारे चैनल पर जो भी चीज़ें होती है वो बिल्कुल सही, सटीक और परफेक्टली जो होता है मैं दिखाता हूँ, ताकि आगे चल के आपको कोई दिक्कत ना हो। क्योंकि बहुत सारे यूट्यूब चैनल है जो आपका टाइम को खींचेंगे, वेस्ट करेंगे ताकि आप वहां पर वीडियोस देखते रहें। लेकिन मेरा मकसद यहां पर यह है कि जिन बच्चों का एसएससी में लग रहा है कि नहीं हो पाएगा, वो बच्चे जो दूसरी चीज़ों की तैयारी करें और दूसरे जॉब भी बहुत सारे जो है टेंथ के बेसिस पे निकल रही है या फिर और भी जो जॉब है उसकी प्रिपरेशन साथ में करते रहें और उनको जो है सफलता मिल सके, वो भी जो है जॉब कर सके। तो यहाँ पर मेन मकसद यही है। इसके अलावा यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो एसएससी की नोटिफिकेशन आई थी उसमें जो है नोटिफिकेशन एक या दो पेज की नहीं, बिल्कुल 10 या 15 पेज की लगभग होगी। और अगर आप उसमें देखोगे तो हर एक चीज़ वहाँ पर सारा कुछ जो है ब्यौरा पूरा वहाँ पर लिखा रहता है, हर एक चीज़ वहाँ पर जो है पॉइंट वाइज समझाया होता है। लेकिन बहुत सारे बच्चे उसे नहीं देखते, तो ये जो है आपकी गलती होती है। यहाँ पर अगर आप, जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि जब एसएससी की नोटिफिकेशन आई थी, आप अभी भी देख सकते हो डाउनलोड करके, तो उसमें 13.4 नंबर जो था वहाँ पर एक बहुत बड़ा बात लिखा हुआ था कि कितने लाख बच्चों को पास किया जाएगा, कितने लाख बच्चे जो है एग्जाम, जो ऑनलाइन एग्जाम हो रहा है उसमें पास किए जाएंगे। फाइनल सिलेक्शन नहीं मैं बोल रहा हूँ, फिर से याद रखना, वहाँ पर मैं पास की बात कर रहा हूँ। जो एग्जाम होगा कंप्यूटर बेस पे उसमें कितने बच्चे पास होंगे और कितने बच्चे फेल होंगे इसके बारे में। तो उसमें साफ-साफ ये लिखा हुआ था कि 12 गुना बच्चे, यानी कि जो 3 लाख, यहाँ पर जो 25,000 वैकेंसी आई है, 25,000 वैकेंसी को अगर आप 12 से मल्टीप्लाई कर लेते हो तो लगभग 3 लाख बच्चे पास यहाँ पर हो जाएंगे आपके जो कंप्यूटर एग्जाम हो रहा है यहाँ पर SSC GD का उसमें।
ये तो रही एक पॉजिटिव बात, लेकिन आपको क्या पता है कि यहाँ पर जो SSC GD के फॉर्म भरे गए थे इस बार 2021 में 70 लाख लोगों ने फॉर्म, लगभग 70 लाख लोगों ने फॉर्म इसका भरा था SSC GD का, जो कि आरटीआई से प्रूव है, हमारे पास उसका भी प्रूफ आया था, उस पर भी वीडियो बना हुआ है। तो 70 लाख लोगों ने फॉर्म भरा, जिसमें से लगभग 8 से 10 लाख बच्चे जो है वो रिजेक्ट हो गए, जिसमें मेन कारण फोटो पर डेट नहीं लिखा होना, जिसके ऊपर हमने पहले ही वीडियो बनाया था। उस समय बच्चे बोल रहे थे कि ऐसा कुछ नहीं होगा, लेकिन वो हुआ क्योंकि वो नोटिफिकेशन में लिखा हुआ था। जो भी नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है वो होगा ही होगा। तो तीन लाख अगर बच्चे पास होंगे तो बाकी बच्चे कहाँ जाएंगे? बाकी बच्चे नॉर्मल सी बात है कि फेल करेंगे, क्योंकि यहाँ पर एसएससी का कट ऑफ जो है हर एक राज्य का अलग-अलग जाता है, कहीं पर बहुत हाई तो कहीं पर बहुत लो भी रहता है। तो उस उस राज्य में जितने बच्चे उस कट ऑफ को पार नहीं कर पाएंगे, बाकायदा वो फेल हो जाएंगे। मान लेते हैं यहाँ पर कि 70 लाख में से 10 लाख बच्चे तो रिजेक्ट ही हो गए, जो 50 लाख बच्चे बच रहे हैं, 60 लाख बच्चे बच रहे हैं, उसमें से 10-20 लाख बच्चे तो ऐसे भी एग्जाम देने नहीं जाने वाले, बहुत सारे बच्चों का एग्जाम छूटेगा ही छूटेगा। फिर भी यहाँ पर मोटा मोटी अगर आप मान के चलोगे तो इस बार जो एग्जामिनेशन जो देने बच्चे जाएंगे, अभी तो कोई प्रूफ नहीं आया, लेकिन लगभग जहाँ तक मुझे लगता है कि 30 से 40 लाख बच्चे जो एग्जाम इस बार दे ही रहे होंगे या फिर दे चुके होंगे। तो तीन, तीस से 40 लाख बच्चे हैं, उसमें से मात्र 3 लाख बच्चे ही पास होंगे, क्योंकि 12 गुना ही बच्चों को पास करना है, जैसा कि यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है। और हर बार ऐसा ही होता है, या तो 10 या तो 12 गुना बच्चे ही पास होते हैं। तो अगर 3 लाख बच्चे पास हो रहे हैं तो बाकी जो 30 से 40 लाख बच्चे जो एग्ज़ाम दिए उनका क्या होगा? तो बाकायदा यहाँ पर वो सारे बच्चे फेल हो जाएंगे। तो फेल हो जाएंगे तो यहाँ पर आपको ये समझना होगा कि आपके लिए और भी एग्जामिनेशन है, आप उस पर भी फोकस डालना शुरू कर दें। अगर आपको लगता है 1% 2% भी कि मेरा सिलेक्शन नहीं होने वाला, तो आप जो है यहाँ पर आ, कह सकते हैं आप दूसरी चीज़ों का प्रिपरेशन साथ में करना शुरू कर दें, क्योंकि एक एग्ज़ाम ख़त्म हुआ आप बैठ नहीं सकते, और भी एग्जामिनेशन आने वाली है, और भी एग्जामिनेशन होगी। हो सकता है यहाँ पर कुछ ऐसे भी आ, कह रहे हैं लोग कि एसएससी की जो सीआरपीएफ की वैकेंसी है उसको भी निकाला जा सकता है आने वाले समय में, क्योंकि सीआरपीएफ की भर्ती आई नहीं थी। तो अगर आपके पास ये मौका छूट जाता है तो आगे जो सीआरपीएफ की भर्ती आती है तो उसमें आपके पास मौका रहेगा, आप उसमें अपना तैयारी 100% रख सकते हो। तो इसलिए मैं बार-बार कहता हूं कि जो भी चीज़ें सही और सटीक और इन्फॉर्मेशन लिखी हुई नोटिफिकेशन में, मैं सिर्फ उसी पे बात करता हूं और वही चीज़ आपको समझाना चाहता हूं कि आप अपनी तैयारी जो है बाकायदा जारी रखें। जिन बच्चों का कम नंबर आ रहा है वो अब यहाँ पर जो है दूसरा राह चुन ले, क्योंकि कट ऑफ जो है आपका हर एक राज्य का अलग-अलग जाएगा, लेकिन हाई रहेगा। लो की उम्मीद ज़्यादा मत कर लेना, जिस राज्य में हाई है वहाँ का हाई रहेगा ही रहेगा, लो है तो वहाँ पर लो के लेवल में ही रहेगा। तो यही जानकारी थी। अगर कुछ भी अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर से करें और हाँ, चैनल को Subscribe जरूर से कर लें। जय हिंद।